सिद्धार्थ नगर से अरुन शुकला पत्रकार की रिपोर्ट भुकम पर आधारित मेगा मॉप ब्रेल का आयोजन किया गया सोमवार को जिला आपदा प्रबंधन सिद्धार्थ नगर द्वारा भुकम पर आधारित मेगा मॉप ब्रेल का आयोजन किया गया जिला मुख्याले के मसीनस के सिध्धार्ट पब्लिक स्कून पर आयोजित इस मेगा मॉख ग्रिल में एंडियारेप की टीम ने भूकम्प आने पर लोग क्या करें और मकानों में फंसे लोगों का रिस्क्यू कैसे किया जाए इसकी जानकारी दी भूकम्प को लेकर इस मेगा मॉख ग्रिल में एंडियारेप के जवानों ने उची बिल्दिंग में फंसे लोगों और धायलों का अपने संसाधन सी रेस की फिया और आम लोगों को बिल्कों भी परेशान ना होने की हिदायत दी इस मेगा मौफ बिल के बारे में मौके पर मौझूद जिला विकारी इपक मीना ने बताया कि सिभ्धार्ट नगर जिला भुकंब जोन की सेकन सेंसतिव जोन में से एक है ऐसे में समय समय पर अंडियारप द्वारा विदिन शेत्रों में इस तरह कि मौफ बिल का आयोजन कर लो प्रभावित शेत्रों में लोगों की मदद कर रही थी अब भुकम्प को लेकर लोगों को यहीं टीम जाग्रूप कर रही है आपको बताते चले कि भारत नेपाल सीमा परस्थित सिध्धार्ट नगर जिलाव भुकम्प के लिए बनाए गए पांच जोन में चौथे यानी सेक मनोज कुमार शर्मा 50 कमांडेंट नगर जो कि है रिस्क जोन में आता है उसी के मते नजर यहां आज बुकम्प पर एक मेगा मॉक एक्सराइज का अजो जिन किया गया था इस एक्सराइज का जो मेजर रिजन था कि हमारे जो गेरियर स्टेक होल्डर है हम आपस में किस तरह से कॉडिनेशन से काम करें और अगर कोई कमिया रहती हैं जो किस Muses को समय रहते पूरा करें दाख़िक कभी एसी कि देखिए एंडी आरेफ के द्वारा रेगुलर बेसिस पे मॉक्रिल्स आयोजित करवाई जाती है और हर येर हम अल्मोस्ट फ्लड की क्योंकि फ्लड अफेक्टिट वीजन है तो हमेशा फ्लड की मॉक्रिल्स करवाते हैं पर जैसा आप लोग जानते हैं कि टराई बैल्ट और हिमालियस के पास में रहने की वज़े से एक सीसमिक फोर्ड जोन में ये जिला आता है जनरली पांच हाइएस कैटेगरी सीसमिक फइफ जोन है तो ये सीवियरली मॉडरीट कैटेगरी में आता है और हमेशा यहां बुकम के जटके आने की हमेशा चांसे। तो उ wire को हैं और NDRF ने अपने भी डिस्प्ले किये हैं कि how they rescue, कैसे वो rescue करते हैं, कैसे search operations करते हैं, तो काफी ये ज्यानवर्दक रहा भी है और NDRF पिछले 2-3 महीने से लगातार इस जन्पद में awareness का work कर रही हैं, तो मुझे लगता है कि ये काफी help करेगी बच्चों को और समझने में भी और उनको motivate भी करेगी कि इस टाइब के rescue operations को जादे से जादा समझें और अपनी habit में inculcate करें कि कल को जब disaster आए, तो वो लोग उससे better prepared हो.